इन 1962 एक बुक आई थी Silent Spring written by Rachel Carson ये environment में होने वाले जो human impacts है यानि इंसान की कारण जो हमारे नेचर के अंदे जो changes आए हैं उसके impacts के बारे में थी ये किसी science fiction से कम नहीं थी इसने हमें उस reality को दिखाया था पहली बार जो जिसे हम इंसान जो है नजर अंदाज कर रहा था ये बुक थी बदलते हुए environment के अंदर यानि जो human impact है environment के ऊपर pollution है deforestation है desertification है इन सब के कारण जो environment पे negative impact आ रहा था जो नेचर जो retaliate करने की कोशिश कर रही थी और उसके कारण जिस तरह की तबाहियां हो रही थी या होने वाली थी उन सब के बारे में थी it was an eye-opener 1967 के अंदर सबसे पहले IPM term जो थी वो यूज की गई थी IPM यानि Integrated Pest Management 1970 के अंदर United State Environmental Protection Agency EPA जो है वो पाउंड की गई थी और 1979 के अंदर Lower State University के अंदर Integrated Pest Management प्रोग्राम जो है वो पहली बार शुरूर किया गया था जैसा कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ Integrated Pest Management के अंतरकर multiple techniques को complimentary या supplementary form में यूज किया जाता है एक particular pest या group of pest या pest complex के management के लिए 1993 में US crop जो थी जितनी उगाईल गई थी या US में जितनी भी खेती की जा रही थी उस time के अंदर उसके 75% को IPM principles की base पर cover किया गया था यानि Integrated Pest Management techniques का या module का इस्तेमाल किया गया था 75% जो US crop आप कह सकते हो कि जितनी जमी पर खेती की जा रही थी उसके 75% को Integrated Pest Management principle के थूँ कंट्रोल किया गया था और यह माना गया था कि बाई 2000 यानि प्रोग्राम बना था 1993 के अंदर यह डिसाइड किया गया था कि और बाई 2000 75% यूएस जो crop है उसको IBM principle के अंतरगर मैनेज किया जाएगा 1996 के अंदर गर राउंड़ अप रेडी सोयबीन इंटिडूस की गई थी US के अंदर और बाई 2005 87% अच्वायक धाइस येस सोयबीन रेडी राईटी त अब यह राउंड़ आ यह राउंड़ आप रेडी त यह है अब यह राउंड़ आप रेडी जो है जो है बाऌ पेडी फ़ेश के अंदर ग्लापेशक्ट अब यह न कुलेख ही और travelers अब में काम करता है हर्भी साइट क्या होते हैं जो हर्ब्स को डिस्ट्रॉय करते हैं इस टाइम तक यानि 19th century 20th century के अंदर उस वक्त क्या हो रहा था कि घ्लाको फोसें जो है उसका काफ이 ज्यादा इस्तेमाल होता था पैस्तिसाइड स्यर्थ वी इस मुद्ष को कं उसका इस्तमाल तो बहुत जादा हो रहा था तो उसके वैसे सोयाबीन वराइटी अच्छी से से कल्टिवेट नहीं हो रही थी इसलिए जेनेटिकली मॉडिफाइड राउंड अप रेडी सोयाबीन इंट्रियूस की गई जो कि ग्लाइकोफोसेट रिजिस्टेंट थी और by 2005 जो है 87% जो सोयाबीन उगाई जा रही थी यूएस के अंदर वो राउंड अप रेडी वराइटी को उगाया गया था यानि इन ब्रीफ हम ये कहना चाहते हैं कि इंटिगेटिट पेस्ट मेनेजमेंट प्रोग्राम के अंतरगत मल्टिपल अप्रोचिस को इस्तमाल किया जाता है जिसके अंदर ना सिरफ हम पेस्ट को कंट्रोल करने की बात करते हैं बलकि हम हर उस तरीके की बात करते हैं जिससे हमारी प्रोडक्शन क्रॉप की प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीस हो सकते जिसके अंदर जैनेटिक मोडिफाइब क्रॉप्स का इंप्रॉडक्शन भी एक टेक्नीक है इन नाइटीन नाइटीन एट राउंद अप्रेटी कॉन इंट्डूस की गई थी यूस के अंदर और देखा जाए तो 2000 के अंदर यानि 20th century के अंदर यूस फॉर्मर्ज जो थे अबाउट 1.2 बिलियन पाउंड और पैस्टिसाइड जो हर सारे इस्तिमाल करते हैं आज के टाइम में पैस्ट, क्रॉप्स और बाके सारे टिक्नीक्स की ग्रोथ की वज़ए से नॉलेज की ग्रोथ की वज़ए से, क्यूनिकेशन की ग्रोथ की वज़ए से, टेक्नीलोजी की ग्रोथ की वज़ए से टाइम के सासात्त इनसेक्रिसाइड और पैस्टिसाइड का जो क्वांधिटी है वो घट रही है और उसका better मेनेज्मेंट हो रहे है यानि उसमें क्या क्या आता है और उसको किया कैसे जाता है यह एक multi-step process है multi-step का मतलब हमें कई चीजों को जानना समझना और उसके बेस पर decisions लेने पड़ते हैं ऐसा नहीं है कि हमने बस IPM का नाम लिया और हम शुरू होगे ऐसा कुछ नहीं है IPM का मतलब है integrated pest management यानि जब हम pest को manage करना है multiple techniques या multiple tactics को इस्तेमाल करते हुए तो हमें हर चीज को हर पहलू को बहुत ध्यान से समझना होगा तो सबसे पहल तो यहीं समझना होगा कि normal क्या है और abnormal क्या है यानि हम जिस control जिस हम crop की बात कर रहे हैं जिस cultivation की बात कर रहे हैं जिस समस्या की बात कर रहे हैं वह समस्या है भी या नहीं है तो the first point is what is normal? Is it really a problem? यानि जिस चीज को हम समस्या मान रहे हैं pest control में क्या मतलब है हम? हम pest को control करना चाहते हैं pest के है जो crop को नुकसान पहुंचाता है तो जब हम crop को नुकसान पहुंचाने की बात कर रहे हैं हम किसी particular insect की बात कर रहे हैं या किसी particular pest की बात कर रहे है तो कि वह वाकई में नुकसान पहुंचा रहा है या एक उसका लाइफ साइकल के प्लांट के लाइफ साइकल का वह एक नॉर्मल पार्ट है उस चीज को समझना जूरी है या यह नहीं कि हमने को इंसेक्ट देखा प्लांट के ऊपर हम शुरू हो गए कि हाँ इस पेस्टिसाइ प्लांट के उसका लेभल किया है कि हुए क्रिटिकल है जब तक हमें किसी प्राब्लम का पता नहीं होगा हम सेलूशन निकालेंगे कैसे हमें नजर आ रहा है कि प्लांट में प्रॉबलम है प्लांट की ग्रोथ जो है वो टाइम के साथ घट रही है या उसकी जब टोटल नेट प्रॉड़क्टिविटी है प्लांट की वो कम हुई है तो problem है, लेकिन problem क्या है, productivity कम किस वज़ा से हुई, कैसे हुई, plant के कौन से भाग के ओपर effect आ रहा है, उस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है अब यह देखना यहां पर जोड़ी है, जो हम pest control की बात करते हैं, तो हमें यह देखना होगा, कि pest जो है, वो plant के कौन से भाग को effect कर रहा है, कितने plants को effect कर रहे हैं, और field में pattern क्या है, यानि किस time पे वो attack करते हैं, plant के ओपर, कितना attack करते हैं, plant को उससे कितना नुपसान होता ह और total crop के अंदर या total field के अंदर जितने plants हैं, उनमें से कितने percent के ओपर effect हो रहे हैं, इन सब चीजों को study करना, time period को study करना, यानि उस pattern को पहचानना, जिसमें की pest जो है अपने life cycle को complete कर रहा है, या plant के ओपर attack कर रहा है, उसको effect कर रहा है, उसके pattern को identify करना ज़रूरी है, यान कितने plants पर effect हो रहा है, plant के किस part पर effect हो रहा है, क्या कोई particular pattern, particular time period, दिन का कोई particular समय है, या मौसम particular, यानि ये pattern है attack का, उसको समझना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, फिर next is how many pests सादियर, पेस्ट का number देखना बहुत ज़रूरी है, ये जानना ज़रूरी है कि already अगर already फरसल क को नुकसान हो चुका है, तो तो कोई फाइदा है नहीं ये pest management की technique का इस्तेमाल करने का, तो क्या बहुत देर हो चुकी है या बहुत जल्दी है, क्योंकि जब हम pest control की बात करते हैं, तो pest के life cycle का इसमें एक important role होता है, क्योंकि हर जो pest control technique होती है, वो pest के life cycle के किसी particular part के उपर effect करते हैं, तो हमें उसके life cycle को समझना होगा और देखना होगा कि क्या ये सही समय है उस pest को attack करने का या फिर नहीं